Three two one ready. ग्रामीण इलाकों के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों के लिए ऑनलाइन शिक्षा उपलब्ध कराना संभव नहीं है विराम। हालांकि शहरों में मार्च और अप्रैल में निजी स्कूलों में ऑनलाइन कक्षाएं संचालित की गई थी, लेकिन सरकारी स्कूलों के बच्चे मार्च से नहीं पढ़ पा रहे हैं विराम। वहीं निजी स्कूलों की ऑनलाइन पढ़ाई को लोग फीस से ही जोड़कर देख रहे हैं विराम। लोगों का मानना है कि तमाम स्कूल अभिभावकों से फीस लेने की मंशा से ही यह ऑनलाइन कक्षाएं संचालित कर रहे हैं, लेकिन इसका दूसरा पहलू यह है कि बच्चे घर बैठे भी पढ़ाई तो कर ही रहे हैं, चाहे वह ऑनलाइन ही क्यों नहीं हो विराम। जहां तक ऑनलाइन शिक्षा की बात है तो सबसे पहले सरकारी स्कूलों के शिक्षकों और विद्यार्थियों को डिजिटल तकनीक के माध्यम से जोड़ना आवश्यक है विराम। हालांकि शिक्षण की यह व्यवस्था दूर से बैठ कर संचालित की जाती है, इसलिए कई तरह की चुनौतियां भी हैं विराम। असल समस्या ग्रामीण इलाकों में सरकारी स्कूलों के बच्चों के लिए है, क्योंकि मूलभूत समस्या तकनीकी शिक्षा और इंटरनेट का विस्तार नहीं होना है विराम। अब सवाल उठता है कि अभी स्कूल बंद चल रहे हैं तो ऐसे में क्या किया जाए प्रश्नवाचक चिन्ह। किस तरह के विकल्पों को आजमाया जाए प्रश्नवाचक पैरा। जिनके पास इंटरनेट और लैपटॉप आदि की सुविधा है वे ऑनलाइन जुड़ सकते हैं विराम। साथ ही बच्चे ऐसे स्कूल में पढ़ते हों जहां वे तकनीकी शिक्षा के साथ सहजता महसूस करते हों, लेकिन सरकारी और ग्रामीण स्कूलों के लिए ऑनलाइन पढ़ाई करना मुश्किल है विराम। जबकि निजी स्कूल पिछले तीन महीने से फ़ोन के माध्यम से बच्चों व उनके पेरेंट्स के संपर्क में हैं और ऑनलाइन कक्षाएँ चला रहे हैं विराम। एक बात स्पष्ट है कि स्मार्टफ़ोन की सुविधा बहुत कम लोगों के पास है, लेकिन सामान्य फ़ोन ज़्यादातर लोगों के पास उपलब्ध हैं विराम। सरकारी स्कूलों को उन पर संपर्क करना चाहिए विराम। हमें यह सोचने की ज़रूरत है कि अभी के हालात में जो टेक्नोलॉजी उपलब्ध है उससे क्या क्या किया जा सकता है प्रश्नवाचक। यह कोशिश सरकारी और संस्था के स्तर पर भी हो रही है विराम। महाराष्ट्र में नागपुर डिवीज़न के छह जिलों में यह काम चल रहा है विराम। वहाँ कई ऐसी पंचायतें हैं जहाँ पर रेडियो प्रोग्राम लाउड स्पीकर से चलाए जा रहे हैं विराम। इससे गाँवों में लोगों की प्रतिभागिता बढ़ी है विराम। ये कुछ उदाहरण हैं कि विषम हालात में मौजूद संसाधनों के इस्तेमाल से कुछ किया जा सकता है विराम। इंटरनेट कनेक्टिविटी बढ़ेगी, लोगों के पास लैपटॉप आदि की सुविधा होगी तो और कोशिशें की जा सकेंगी विराम। सरकारी स्कूलों में बच्चों की संख्या सीमित होती है विराम। ऐसे में अगर शिक्षक फ़ोन के माध्यम से जुड़ते हैं तो कुछ काम हो सकता है विराम। इससे बच्चों और अभिभावकों को भी शिक्षक से जुड़ाव महसूस होगा विराम। संवाद का यह एक माध्यम है जिससे यह महसूस होगा कि शिक्षक व्यक्तिगत तौर पर बच्चे को जानते हैं विराम। सच है कि यह ठोस विकल्प नहीं है विराम लेकिन एक तरीका हो सकता है जिससे शिक्षक बच्चों से जुड़ सकते हैं विराम निजी स्कूलों के ऑनलाइन पढ़ाई से एक बात सामने आई है कि अनपढ़ अभिभावक भी सकारात्मक प्रतिक्रिया दे रहे हैं, क्योंकि उनको लगता है कि बच्चे के प्रति उनकी भी ज़िम्मेदारी है विराम पैरा अगर बच्चों के शिक्षक उनके घर पर फ़ोन करें तो निश्चित ही यह एक अच्छा अनुभव होगा विराम इस तरह के संपर्क को बढ़ावा दिया जाना चाहिए विराम हमें यह देखना चाहिए कि अभी जो ऑनलाइन एजुकेशन का ट्रेंड चल रहा है वह कितना प्रभावी साबित हो रहा है विराम जो स्कूल या कॉलेज ऑनलाइन टीचिंग की सुविधा दे रहे हैं उसका रिजल्ट कैसा है, बच्चों को कितनी सहूलियत मिल रही है विराम इसका भी अध्ययन करना बहुत ज़रूरी है विराम जो अच्छाइयाँ हैं उसे आगे लेकर चला जाए, जो कमियाँ हैं उसे दूर किया जाना चाहिए विराम हालाँकि छोटे बच्चों की ऑनलाइन पढ़ाई का मामला कोर्ट तक जा पहुँचा है, लेकिन ऑनलाइन पढ़ाई भी एक अच्छा माध्यम है, कुछ नहीं से बेहतर है। खाली बैठे बच्चे कुछ तो पढ़ाई कर पा रहे हैं विराम इस दिशा में राजस्थान सरकार को भी सरकारी स्कूलों के लिए भी कोई रास्ता निकालना चाहिए ताकि उनकी पढ़ाई बाधित नहीं हो विराम स्टॉप।